हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में हर्षकालीन संस्कृति का इतिहास पढ़ेंगे, ठीक है। तो इससे पहले वाले वीडियोज में हमने हर्षकालीन जो संस्कृति के भाग हैं, जैसे कि आर्थिक व्यवस्था कैसी थी, सामाजिक व्यवस्था कैसी थी और धार्मिक व्यवस्था कैसी थी, इन सब चीज़ों के बारे में हम पहले काफ़ी विस्तार से पढ़ चुके हैं। इस वीडियो में आपको ये सभी चीज़ें एक साथ संक्षिप्त रूप से मिलेंगी, ठीक है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं हर्षकालीन संस्कृति का इतिहास का वर्णन करो, तो इसीलिए इन इस चीज़ को हमने ध्यान में रख के ये वीडियो बनाया है और एग्ज़ाम में आपकी काफ़ी हेल्प होगी, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं हर्षकालीन संस्कृति का इतिहास। एक विजेता तथा साम्राज्य निर्माता होने के साथ साथ हर्ष एक कुशल शासक भी था। उसकी शासन-व्यवस्था के बारे में हमें बाणभट्ट के हर्षचरित तथा हुएनसांग के यात्रा-विवरण के साथ साथ उसके कुछ लेखों से प्राप्त से जो जानकारी है वो प्राप्त होती है। यहाँ उल्लेखनीय है कि हर्ष ने किसी नवीन शासन-प्रणाली को जन्म नहीं दिया, अपितु उसने गुप्त शासन प्रणाली को ही कुछ संशोधनों एवं परिवर्तनों के साथ अपना लिया। यहाँ तक कि शासन के विभागों एवं कर्मचारियों के नाम भी एक समान ही दिखाई देते हैं। सबसे पहले है हर्षकालीन प्रशासन संबंधी व्यवस्था। पहले भी हम इसके बारे में विस्तृत तौर पर वीडियो बना चुके हैं, तो आप देखिएगा वहाँ पे। हर्ष के समय में भी शासन-व्यवस्था का स्वरूप राजतंत्रात्मक था। राजा अपनी दैवीय उत्पत्ति में विश्वास करता था। वह महाराजाधिराज, परम भट्टारक, चक्रवर्ती, परमेश्वर जैसी महान उपाधियां धारण करता था। हर्षचरित में हर्षवर्धन को सभी देवताओं का सम्मिलित अवतार कहा गया है। उसकी तुलना शिव, इंद्र, यम, वरुण, कुबेर आदि से करते हुए सभी में सम्राट को श्रेष्ठ बताया गया है। उल्लेखनीय है कि मौर्य काल के बाद राजत्व में देवत्व के आरोपण की भी जो भावना प्रचलित हुई वह इस समय तक पूर्ण रूपेण प्रतिष्ठित हो गई थी। वह प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी था। अब देखिएगा हर्षकालीन धर्म तथा धार्मिक जीवन, ये वीडियो भी हम पहले बना चुके हैं, वहाँ पे भी आप विस्तृत तौर पे देख सकते हैं। हर्षचरित से पता चलता है कि शशांक पर आक्रमण करने से पहले उसने शिव की पूजा की थी। लगता है कि बचपन से ही उसकी प्रवृत्ति बौद्ध धर्म की ओर हो गई थी। उसने विन्ध्यवन में दिवाकरमित्र नामक बौद्ध भिक्षु से साक्षात्कार किया था, जिसका प्रभाव हर्ष पर बहुत अधिक पड़ा। चीनी यात्री हुएनसांग से मिलने के बाद तो उसने बौद्ध धर्म की महायान शाखा को राज्याश्रय प्रदान किया था तथा वह पूर्ण बौद्ध बन गया। अन्य धर्मों में महायान की उत्कृष्टता सिद्ध करने के लिए हर्ष ने कन्नौज में विभिन्न धर्मों एवं संप्रदायों के आचार्यों की एक विशाल सभा बुलवाई थी, ठीक है।
अगला आता है हर्षकालीन सामाजिक जीवन। ये वीडियो भी विस्तृत तौर से हम पहले बना चुके हैं। हुएनसांग भी ब्राह्मणों की प्रशंसा करता है तथा उन्हें सबसे अधिक पवित्र एवं सम्मानित कहता है। उसके अनुसार ब्राह्मणों की अच्छी ख्याति के कारण ही भारत को ब्राह्मण देश भी कहा जाता था। इस काल के ब्राह्मणों ने अध्ययन, अध्यापन, यज्ञ याजन के पारस्परिक व्यवसाय के अतिरिक्त कृषि तथा व्यापार करना भी प्रारंभ कर दिया था। प्रशासन में भी उन्हें प्रतिष्ठित पद दिए जाते थे। इस काल के ब्राह्मण अपने गोत्र, प्रवर, चरण या फिर शाखा के नाम से प्रसिद्ध थे। इस समय ब्राह्मणों के हाथ में काफी भूमि आ गई थी जो उन्हें अनुदान में प्राप्त हुई थी। हर्षचरित से पता चलता है कि सैनिक अभियान पर निकलने के पूर्व हर्ष ने मध्य देश में ब्राह्मणों को एक हजार हलों के साथ सौ गाँव दान में दिए थे। यह भूमि लगभग दस हजार एकड़ रही होगी। ठीक है, आर्थिक दशा, तो आर्थिक दशा के बारे में भी हमने पहले वीडियो बनाया है, वहाँ पे आप विस्तृत तौर से देख सकते हैं। हर्षकालीन भारत की आर्थिक दशा के विषय में हमें बाण के ग्रंथों, चीनी स्रोतों तथा तत्कालीन लेखों से जानकारी मिलती है। सभी स्रोतों से स्पष्ट हो जाता है कि उस समय देश की आर्थिक दशा उन्नत थी। कृषि जनता की जीविका का मुख्य आधार थी। हुएनसांग लिखता है कि उस समय देश की आर्थिक दशा उन्नत थी, कृषि जनता की जीविका का मुख्य आधार थी। अब देखिएगा शिक्षा और साहित्य। तो हर्षवर्धन स्वयं एक उच्च कोटि का विद्वान था, अतः अपने शासनकाल में उसने शिक्षा एवं साहित्य की उन्नति का पर्याप्त प्रोत्साहन प्रदान किया। पूरे देश में अनेक गुरुकुल, आश्रम एवं विहार थे, जहां विद्यार्थियों को विविध विद्याओं की शिक्षा दी जाती थी। बाण के विवरण से पता चलता है कि वेदों तथा वेदांगों का सम्यक अध्ययन होता था। अनेक गोष्ठियां आयोजित होती थी, जहां महत्वपूर्ण विषयों पर वाद विवाद होते थे। व्याकरण, रामायण, महाभारत आदि के अध्ययन में लोगों की विशेष रुचि थी। हुएनसांग ने पंच विद्याओं, शब्द विद्या, शिल्प स्थान विद्या, चिकित्सा विद्या, हेतु विद्या तथा अध्यात्म विद्या का उल्लेख किया है, जो बालकों के पाठ्यक्रम का अनिवार्य अंग थी। ब्राह्मण चार वेदों का अध्ययन करते थे। वैदिक विद्यालयों के अलावा मठ तथा विहार भी शिक्षा के प्रसिद्ध केंद्र थे। हर्ष को संस्कृत के तीन नाटक ग्रंथों का रचयिता माना जाता है। वो तीन नाटक ग्रंथ निम्नलिखित हैं, कौन कौन से? प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। ठीक है, बाणभट्ट के हर्षचरित में उनके काव्य चातुर्य की प्रशंसा की गई है तथा बताया गया है कि उसकी कविता का शब्दों द्वारा पर्याप्त रूप से वर्णन नहीं किया जा सकता। अन्यत्र बाण लिखते हैं कि काव्य कथाओं में वह अमृत की वर्षा करता था, जो अप, उसकी अपनी वस्तु थी, दूसरे से प्राप्त हुई नहीं। भारत की साहित्यिक परंपरा में कवि के रूप में हर्ष को सत्रहवीं सदी तक स्मरण किया गया है। ग्यारहवीं शताब्दी के कवि सोडल ने अपने ग्रंथ अवंती सुंदरी कथा में उसके विषय में लिखा है कि सैकड़ों करोड़ मुद्राओं से बाण की पूजा करने वाला वह केवल नाम से ही हर्ष नहीं था, साकार में वाणी का हर्ष था। ठीक है। जयदेव ने हर्ष को भास, कवि कालिदास, बाण, मयूर आदि कवियों की समकक्षता में रखते हुए उसे कविता कामिनी का साक्षात हर्ष निरूपित किया है। सत्रहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध दार्शनिक मधुसूदन सरस्वती ने भी हर्ष को रत्नावली नामक नाटक का लेखक स्वीकार किया है। भारतीय साहित्य के अलावा चीनी यात्री इत्सिंग ने भी हर्ष के विद्या प्रेम की प्रशंसा करते हुए लिखा है कि उसने जीमूत वाहन की कथा के आधार पर एक नाटक ग्रंथ लिखा तथा बाद में उसका मंचन करवाया। इससे उसकी लोकप्रियता काफी बढ़ गई थी। इस नाटक से तात्पर्य नागानंद से ही लगता है। प्रियदर्शिका चार अंकों का नाटक है जिसमें वत्सराज उदयन तथा प्रियदर्शिका की प्रणय कथा का वर्णन हुआ है। रत्नावली में भी चार अंक हैं तथा यह नाटक वत्सराज उदयन तथा उसकी रानी वासवदत्ता की परिचायिका नागरिका की प्रणय कथा का बड़ा ही रोचक वर्णन करता है। नागानंद बौद्ध धर्म से प्रभावित रचना है और इसमें पांच अंक हैं। इस नाटक में जीमूत वाहन नामक एक विद्याधर राजकुमार की आत्महत्या की कथा वर्णित है। विद्वानों का संरक्षक। स्वयं विद्वान एवं विद्या प्रेमी होने के साथ साथ हर्ष विद्वानों का उदार संरक्षक भी था। हर्ष के दरबार में अनेक विद्वान, कवि एवं लेखक निवास करते थे। इन विद्वानों के नाम देखिएगा क्या क्या है। बाणभट्ट, मयूर, मातंग दिवाकर। तो बाणभट्ट है, इसने हर्षचरित तथा कादम्बरी की रचना की। हर्ष का दरबारी कवि भी बाणभट्ट ही था। तो हर्षवर्धन का जो दरबारी कवि है वह कौन था? हर्ष बाणभट्ट। मयूर, मयूर ने सूर्य शतक नामक 100 श्लोकों का संग्रह लिखा। मातंग दिवाकर, मातंग दिवाकर की किसी भी रचना के विषय में हमें जानकारी प्राप्त नहीं है। कुछ विद्वान पूर्व मीमांसा के प्रकांड विद्वान कुमारिल भट्ट को भी हर्षकालीन मानते हैं। इसके अलावा प्रसिद्ध गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म भी हर्ष के समय में ही हुआ था। उसका ग्रंथ ब्रह्म सिद्धांत नाम से प्रसिद्ध है। जयादित्य तथा वामन ने काशिका वृत्ति नामक प्रसिद्ध व्याकरण ग्रंथ इसी समय लिखा था। नालंदा का बौद्ध विहार। हर्ष के समय में नालंदा महाविहार महायान बौद्ध धर्म की शिक्षा का प्रधान केंद्र था। नालंदा बिहार के पटना जिले में राजगृह से आठ मील दूरी पर आधुनिक बड़गांव नामक ग्राम के पास स्थित था। मूलतः इस महाविहार की स्थापना गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम, जो 415 से 445 ईस्वी में था, के समय में हुई।
यह लगभग एक मील लंबा तथा आधा मील चौड़ा था। इसके बीच में आठ बड़े कमरे तथा व्याख्यान के लिए 300 छोटे कमरे बने थे। यहाँ तीन भवनों में स्थित धर्मगंज नामक विशाल पुस्तकालय था। नालंदा से प्राप्त एक लेख में यहाँ के भवनों के भव्य एवं गगनचुंबी होने का प्रमाण मिलता है। हर्ष के समय नालंदा विश्वविद्यालय अपनी उन्नति की पराकाष्ठा पर था। आचार्य शीलभद्र हर्ष के समय यहाँ के कुलपति थे। हर्ष ने 100 ग्रामों की आय इसका खर्च चलाने के लिए प्रदान की तथा यहाँ लगभग 100 फीट ऊंचा पीतल का एक विहार बनवाया था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने हर्षकालीन जो सांस्कृतिक व्यवस्था है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को बार-बार देखना बनता है और इसी प्रकार बने रहें YouTube channel India old age पे।